नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके एजुकेशनल प्लेटफॉर्म कंपटीशन Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग काफी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग मुख्य रूप से चर्चा करेंगे कि आपके पीएससी Mains एग्जाम में english को लेकर के जो कंफ्यूजन बने रहते हैं उनसे आप कैसे निपटेंगे। अर्थात आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग मुख्य रूप से english सब्जेक्ट CGPSC Mains परीक्षा पेपर वन पार्ट टू में जिसमें english पूछा जाता है, इसमें english language से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप english language के क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, क्या-क्या काम करेंगे, इन सभी चीजों पे हम लोग चर्चा करेंगे। हालांकि इसके बारे में हमने आपको इसके पहले भी एक वीडियो में बताया था कि आपको क्या-क्या करना चाहिए, किन-किन टॉपिक्स पे आपको ज्यादा फोकस करना चाहिए ताकि आप english में कुछ मार्क्स स्कोर कर सके। और तब उस क्लास में हमने आपको बताया था कि english में कुछ ऐसे स्ट्रेटजीज हैं जिसको फॉलो करके आप सर्टेनली निश्चित रूप से english में यदि आप एक्सट्रीमली बीपीएल कैटेगरी के भी स्टूडेंट हो, ध्यान से समझिएगा, english language में यदि आप एक्सट्रीमली बीपीएल कैटेगरी के स्टूडेंट भी हो, ठीक है। अब बीपीएल कैटेगरी का मतलब समझ लीजिए, हम ये कहना चाह रहे हैं कि आप में से यदि कोई ऐसा बच्चा हो जिसके english बहुत ही ज्यादा वीक हो, ऐसा बच्चा भी एक खास स्ट्रेटजी को फॉलो करके वो कम से कम बाईस मार्क्स तो जरूर ला सकता है अपने पीएससी Mains एग्जाम में, ठीक है, पेपर वन पार्ट टू में, ठीक है। तो अब इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं, कैसे आपको करना होता है, क्या करना होगा, इसकी शुरुआत हम लोग आज के इस क्लास से करेंगे। तो मुख्य रूप से जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको क्या पढ़ना चाहिए, तो आपको पढ़ना चाहिए टेंस। क्या पढ़ना चाहिए आपको, तो आपको पढ़ना चाहिए टेंस। देखिए, टेंस, सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट और वॉइस, ये तीनों ऐसे टॉपिक हैं जिसका यूज न सिर्फ ग्रामर के क्वेश्चन को बनाने में आपको मिलता है, न सिर्फ इनसे फिल इन the blanks में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बल्कि आपके एग्जाम में जो एरर वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसका इंस्ट्रक्शन आपको लिखा हुआ होता है, rewrite the following sentences after making necessary corrections, ठीक है, तो उसमें भी इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इन तीनों ही चैप्टर्स का यूज आपके प्रेसिस राइटिंग में होता है, आपके पैसेज राइटिंग में होता है, ठीक है, और इनके अलावा रीअरेंजमेंट में भी इनका यूज होता है। और इनके अलावा आपके एग्जाम में जो सेंटेंस फ्रेम करने वाले क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि ईडियम्स एंड फ्रेजेस से क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि फ्रेजल वर्ब से क्वेश्चन आते हैं, तो आपके एग्जाम में फ्रेजल वर्ब गिवन होता है और उस फ्रेजल वर्ब के मीनिंग को यूज करते हुए आपको एक सेंटेंस फ्रेम करना होता है। उन सभी जगहों पे जहां कहीं भी आपको english में राइटिंग वर्क करना होता है, इनका यूज आपके एसे राइटिंग में भी देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो इनका यूज सभी जगहों पे आपको देखने को मिलता है, ट्रांसलेशन में भी इनका यूज आपको देखने को मिलता है। तो इनका यूज बहुत बड़ा है और अपने इम्पोर्टेंस के हिसाब से, यूसेज के इम्पोर्टेंस के हिसाब से ये बहुत मायने रखते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, ठीक है। तो आइए अब हम लोग यहाँ पे पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले टेंस। अब देखिए टेंस की बात करें तो टेंस में सबसे पहले हम सबों को जो बचपन से पढ़ाया गया उस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हम लोगों को यही बताया गया था कि यदि किसी हिंदी वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते है ऐसा लगा हो तो वो जो वाक्य होता है उसका टेंस होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है। इसी तरीके से हम लोगों को पढ़ाया गया। और बचपन से और क्या हम लोगों ने पढ़ा, तो बचपन से हम सबों ने पढ़ा कि टेंस तीन प्रकार के होते हैं, प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। ऐसे ही करके हम लोगों ने पढ़ा हुआ है। तो अब हम आपको यहाँ पे बताते चलें कि आपके किसी भी एग्जाम में इस तरीके से अब सेंटेंस आपको दिखाई नहीं पड़ते ट्रांसलेशन वाले सेगमेंट को छोड़ करके, ठीक है। तो ट्रांसलेशन वाले सेगमेंट को छोड़ करके अब इतने आसान सेंटेंसेस आपको कहीं भी दिखाई नहीं पड़ते। अब आपको सीधा क्या करना होता है, उसका यूज करना होता है, ठीक है। तो दोस्तों हम बार-बार अपने क्लास में एक लाइन यूज किया करते हैं कि जो विद्वान लोग होते हैं, जो महापुरुष लोग होते हैं, जो बड़े हाइट वाले लोग होते हैं, बड़े हाइट मतलब शरीर से कद काठी से लंबाई वाले नहीं, जो दुनिया में किसी भी क्षेत्र में महान लोग होते हैं वो करते कुछ और हैं, दिखाते कुछ और हैं, बोलते कुछ और हैं। यही काम आपके english language में भी किया जाता है और यही हुआ भी है। तो हम लोगों को हिंदी मीडियम में तो ऐसे पढ़ा दिया गया कि यदि किसी हिंदी वाक्य के अंत में ता है, ती है, ये सब लगा हो तो वो प्रेजेंट इंडिफिनिट में होगा एंड सो ऑन। इसी प्रकार से पूरा टेंस हम लोगों को ट्रांसलेशन के माध्यम से सिखा दिया गया। english मीडियम में क्या किया गया, तो english मीडियम में आपको सिखा दिया गया कि देखो भाई प्रेजेंट इंडिफिनिट का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस ई एस जोड़ के उसको बनाते हैं फिफ्थ फॉर्म। तो या तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या फिर फिफ्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, फिर से सब्जेक्ट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ऐसा करके हम लोगों को पढ़ाया गया। यानी english मीडियम में हम लोगों को स्ट्रक्चर के माध्यम से टेंस पढ़ाया गया, जबकि पूरे के पूरे टेंस में आपको पढ़ना क्या होता है, तो पूरे के पूरे टेंस में आपको पढ़ना होता है सिर्फ और सिर्फ फॉर्म्स ऑफ वर्ब। दोस्तों ध्यान से समझने का इस बात को प्रयास कीजिएगा कि पूरे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट चैप्टर में, टेंस चैप्टर में और वॉइस चैप्टर में, इन तीनों में हम लोग जो मुख्य रूप से वर्कआउट करते हैं, जो आपको देखने को मिलता है, जो चेंजेस करने होते हैं या जो चेंजेस देखने को मिलते हैं, जिन बातों पे फोकस किया जाता है, वो सारा का सारा होता है सिर्फ और सिर्फ फॉर्म्स ऑफ वर्ब। क्या होता है? फॉर्म्स ऑफ वर्ब। और उसमें भी जो पहला वर्ब होता है, यानी कि यदि किसी सेंटेंस में एक से अधिक वर्ब आए तो जो पहला वर्ब होता है उसी में सबसे ज्यादा चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो आइए अब इनकी शुरुआत यहाँ पे करते हैं और अब इनकी शुरुआत हम लोग राइटिंग के वर्क से करते हैं, यानी कि लिखने के साथ, कुछ लिखावट के काम के साथ इनकी शुरुआत हम लोग यहाँ पे करते हैं।
तो सबसे पहले जरा ध्यान दीजिए, हमने आपको क्या कहा कि टेंस में क्या पढ़ना है, तो टेंस में हम लोगों को पढ़ना है फॉर्म्स ऑफ वर्ब। क्या पढ़ना है दोस्तों? फॉर्म्स ऑफ वर्ब। तो सबसे पहले ये बताओ कि वर्ब के कितने फॉर्म होते हैं। तो हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है कि सर वर्ब के ना तीन ही फॉर्म होते हैं, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का सेकंड फॉर्म और वर्ब का थर्ड फॉर्म। जबकि वर्ब के टोटल कितने फॉर्म होते हैं? पांच फॉर्म होते हैं। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में ख्याल आता है सर यदि वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं तो हम लोगों को ये सारी बातें बचपन से क्यों नहीं बताई गई कि इसका थर्ड फॉर्म के अलावा फोर्थ और फिफ्थ फॉर्म भी होता है। तो ऐसा पहले से बताया जाना चाहिए था। भाई नहीं बताए जाने के पीछे एक रीजन है, क्योंकि वर्ब का जो फोर्थ फॉर्म होता है ये हमेशा फिक्स होता है। कैसा होता है? वर्ब का जो फोर्थ फॉर्म होता है ये हमेशा फिक्स होता है, और वर्ब का जो फिफ्थ फॉर्म होता है वो भी हमेशा फिक्स होता है। तो वर्ब का जो फोर्थ और फिफ्थ फॉर्म है ये फिक्स होता है, इसमें कोई चेंजेज होते ही नहीं है, इसलिए इनको अलग से फोकस करने की, इन पे ज्यादा महत्व देने की, जोर देने की कोई ज्यादा जरूरत नहीं होती। इनको बस एक बार आपको समझना होता है। तो आइए हम पांचों फॉर्म आपको यहाँ पे समझाने का प्रयास करते हैं और पांचों फॉर्म के माध्यम से हम आपको यहाँ पे दिखाने का प्रयास करेंगे कि किस तरीके से आप किसी भी दिए हुए सेंटेंस का मीनिंग जाने अथवा नहीं जाने, फिर से किसी भी सेंटेंस का मीनिंग आप समझ पाए अथवा नहीं समझ पाए, उसके टेंस को तो आप बना ही लोगे, टेंस के क्वेश्चन को बना लोगे, टेंस को आप देखते के साथ पहचान भी लोगे। और यदि आप टेंस को पहचान लेते हैं तो यकीन मानिए वॉइस के जो क्वेश्चन है मस्ती मजाक करते हुए मुस्कुराते मुस्कुराते यूं ही आपसे बन जाएंगे। तो आइए फटाफट शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। देखिए जैसा कि हमने आपको बताया वर्ब के कितने फॉर्म होते हैं, तो वर्ब के टोटल पांच फॉर्म होते हैं। ये first form, second form, third form और ये फोर्थ फॉर्म और ये फिफ्थ फॉर्म। ये देखो ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है इसमें होता क्या है, तो ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इसके लास्ट में एस या एस लगा दिया जाता है, यही बन जाता है हमारा वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। और वर्ब का जो फोर्थ फॉर्म होता है ये क्या होता है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में हम लोग I N G लगा दे तो यही होता है हमारा वर्ब का फोर्थ फॉर्म। तो अब जरा ध्यान से देखिए ये फोर्थ और फिफ्थ हमेशा फिक्स हो गया। जैसे राइट ले ले हम लोग, जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग राइट का, तो राइट का सेकंड फॉर्म क्या होता है, रोट। थर्ड फॉर्म क्या होता है, रिटेन। अब फिफ्थ फोर्थ फॉर्म क्या होगा भाई, तो फोर्थ फॉर्म होगा राइटिंग। देखो I N G लग गया, फिक्स है, इसमें कुछ करना ही नहीं है। फिफ्थ फॉर्म क्या होगा, एस ई एस लगाएंगे तो ये राइट का हो गया राइट्स। देखिए यहाँ पे एस लग गया। तो फोर्थ और फिफ्थ क्या होता है, हमेशा फिक्स होता है, इसलिए इसको अलग से पढ़ने की या पढ़ाने की ज्यादा जरूरत नहीं होती है, लेकिन यूज तो सबका होता है। अब आ जाइए हम लोग कुछ ऐसे फॉर्म्स ऑफ वर्ब की या ऐसे वर्ब की चर्चा करें जिसके कारण आपको टेंस और वॉइस में सभी जगहों पे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो आइए इसकी शुरुआत करते हैं। उनमें से सबसे पहला वर्ब है आपका हैव फैमिली। कौन सा फैमिली? Have family. तो हैव होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, हैड होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म, और यही हैड होता है वर्ब का थर्ड फॉर्म, और ये हैविंग क्या होगा वर्ब का फोर्थ फॉर्म, और ये हैज होगा वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। बातों को ठीक से समझना दोस्तों।
फिर अगला एग्जांपल लेते हैं do. Do का second form did, third form done, fourth form doing, और इसी तरीके से फिफ्थ फॉर्म डज। क्लियर? अगले में चलते हैं। अगला देखो क्या है भाई, ये बी। अब बी का जो फॉर्म है इसमें कई जगहों पे मैक्सिमम बुक में यहीं पे ई से मार तीनों लिखा हुआ होता है, लेकिन हम ऐसा काम नहीं करते। हमारे अकॉर्डिंग यहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे एम को और आर को, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या पढ़ते हैं, तो यहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं कि इसका सेकंड फॉर्म होता है वॉज और वर। थर्ड फॉर्म क्या होता है भाई, तो यहाँ पे होता है बिन। फोर्थ फॉर्म क्या होता है, यहाँ पे होता है बिंग। और ये फिफ्थ फॉर्म क्या होता है, तो यहाँ पे यही बी जो होता है इसका सिंगुलर फॉर्म आता है इज। ठीक, ये बातें हो गई। अब आ जाइए यहाँ से आगे। ये देखो, ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इसका टेंस हम लोग बताते हैं कि इसका टेंस होगा प्रेजेंट। क्या होगा, यानी कि आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कहीं भी दिखाई पड़े तो इसका टेंस हम बताएंगे कि इसका टेंस होता है दोस्तों प्रेजेंट। क्या होता है, प्रेजेंट होता है। ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है इसका टेंस भी होता है प्रेजेंट। ठीक है। अब ये जो वर्ब का फोर्थ फॉर्म होता है इसका टेंस हम कहेंगे कि इसका टेंस होता है कंटिन्यूअस। क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है। और ये जो वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है इसका टेंस होता है दोस्तों पास्ट। क्या होता है, इसका टेंस होता है दोस्तों पास्ट। और ये जो वर्ब का थर्ड फॉर्म है यही बेवफा है भाई। अब बेवफा कहने का मतलब आप कुछ अदर मत समझने लगना, क्योंकि आमतौर पे इंसान का जो सोच होता है वो डाउन टू आर्ट्स होता है, ठीक है, तो नीचे की तरफ होता है, गलत ज्यादा आप समझते हैं। बेवफा कहने का मतलब वो जो वफा न कर सके। अब जो वफा ना कर सके उसी को तो बेवफा कहते हैं, लेकिन इंसान के रूप में नहीं, english language की हम बात कर रहे हैं भाई। अब english language में समझिए बेवफा इसको हम क्यों बोल रहे हैं। english में कुछ भी हमेशा नहीं होता। आप जो कुछ भी बचपन से अब तक कहीं भी english में पढ़े होंगे, याद करके देखिए, वो हर पल बदलता रहता है। नहीं, मौसम की तरह तुम भी बदल तो ना जाओगे, ऐसा वाला हाल होता है इसका। तो देखिए ये जो वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है इसको हमें अलग से पढ़ने की जरूरत होती है। क्यों होती है? क्योंकि इसी से आपका टेंस और इसी से आपका वॉइस गाइड होता है। भाई कैसे वॉइस गाइड होता है इसे आइए सीखते हैं। देखो ये जो वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है इसका यूज दो प्रकार से होता है दोस्तों। अब पहला यूज होता है इसका हैव फैमिली के साथ। तो कहीं भी हैव फैमिली के साथ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े तो इसी का टेंस हम कहेंगे कि इसका टेंस होता है परफेक्ट। क्या होता है? परफेक्ट होता है। अब हमें इससे मतलब नहीं है कि प्रेजेंट का परफेक्ट या पास्ट का परफेक्ट या फ्यूचर का परफेक्ट, हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं। और यदि किसी भी वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज कहीं भी किसी भी बी फैमिली के साथ हो जाए, तो बी फैमिली के साथ कहीं भी ये वर्ब का थर्ड फॉर्म आपको दिखाई पड़े तो इसी का टेंस हम लोग कहेंगे कि इसका टेंस क्या है भाई, तो इसका टेंस हम नहीं बताते, यहाँ पे इसका वॉइस हम बताते हैं। इसका वॉइस होता है पैसिव। क्या होता है? इसका वॉइस होता है पैसिव।
अब पैसिव की चर्चा हम लोग जब वॉइस पढ़ेंगे तब उधर थोड़ा करेंगे, या कम से कम टेंस पहचानना सीख लें, जो फंडामेंटल टेंस है उनको पहचानना हम लोग सीख ले, उसके बाद हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। तो अब ये जो फैमिली वर्ड का यूज हम कर पा रहे हैं, ये फैमिली क्या होता है सर, ये भी समझे। जैसे आप सामने देखिए, यहाँ यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है हैव, हैड, हैड, हैविंग और हैज, और इसी प्रकार से बी का फॉर्म लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एम आर, यहाँ पे वॉज वर, यहाँ पे बिन, यहाँ पे बिंग और यहाँ पे बी का फिर से सिंगुलर वाला फॉर्म इज। तो जैसे इसी प्रकार से यहाँ पे आपको डू दिखाई दे रहा है, डू, डिड, डन, डूइंग और डज, तो इसको क्या बोलेंगे, डू फैमिली। इसी प्रकार से हैव वाले को क्या बोलेंगे, हैव फैमिली। इसी प्रकार से बी वाले को क्या बोलेंगे, बी फैमिली। राइट वाले को क्या बोलेंगे, राइट फैमिली। बात समझ में आ गया? चलिए, आशा है यहाँ तक सारी बातें आपको आसानी से समझ में आ रही होंगी। अब यहाँ से आगे लेकर चलते हैं। तो अब इसके बाद चर्चा ये होगी कि आखिर हम लोग कैसे पहचाने। सर आपने बोल तो दिया कि फॉर्म्स ऑफ वर्ब का यूज करके हम लोग टेंस को पहचानना सीखेंगे, लेकिन अभी तक आपने बताया नहीं। तो अब बारी है कि हम लोग सारे टेंसेस के फॉर्म को यूज करके टेंस पहचानना सीखें। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, यहाँ पे देखिए, शी किल्ड, she killed him. अब कोई महिला है, इसने किसी पुरुष का मर्डर कर दिया, अच्छा काम किया भाई, मार दी, धरती का बोझ कम हो गया। अब जरा ध्यान दो, कहीं भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आपको दिखाई पड़े, वर्ब का सेकंड फॉर्म दिखाई पड़े, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म आपको दिखाई पड़े, इन तीनों में से कोई भी कहीं भी आपको दिखाई पड़े और ये सेंटेंस में इकलौते वर्ब के रूप में प्रेजेंट हो, यानी कि ये सेंटेंस में सिंगल वर्ब के रूप में प्रेजेंट हो, यानी कि उस सेंटेंस में इनके सिवा कोई दूसरा वर्ब प्रेजेंट ना हो, तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग इन्हीं को कहेंगे इंडेफिनिट। क्या बोलेंगे? तो इसी को हम लोग बोलेंगे इंडेफिनिट। क्या बोलेंगे? इंडेफिनिट बोलेंगे, राइट। एक एग्जांपल लेते हैं, शी हैज फोर ब्रदर्स, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे, हमारा काम क्या है, वर्ब को पहचानना। अब आपको कुछ और भी कंफ्यूजन होता है, ये तो हम लोग सीखेंगे ही। अब आपको कुछ और भी कंफ्यूजन होते हैं, वो कंफ्यूजन क्या होता है भाई, हम लोगों को ये भी पता नहीं होता कि सेंटेंस में कौन सा मेन वर्ब है, कौन सा हेल्पिंग वर्ब है। हम लोगों को सेंटेंस में ये भी नहीं पता होता कि कौन सा वर्ब मेन वर्ब का रोल प्ले करता है, कौन सा हेल्पिंग वर्ब का रोल प्ले करता है, कौन सा वर्ब का सेकंड फॉर्म है, कौन सा वर्ब का थर्ड फॉर्म है। ये बातें भी हम लोगों को अक्सर पता नहीं होती, हम लोग अक्सर इनमें भी कंफ्यूज होते हुए नजर आते हैं। तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। आइए हम आपको सारी बातें सिखाते हैं। देखिए, कोई भी सेंटेंस होगा, कोई भी सेंटेंस होगा तो उस सेंटेंस में कम से कम, कोई भी सेंटेंस होगा तो उस सेंटेंस में कम से कम एक वर्ब होगा। और यदि किसी भी सेंटेंस में एक से ज्यादा वर्ब हो, किसी भी सेंटेंस में एक से ज्यादा वर्ब हो, ऐसा हो सकता है। तो यदि किसी भी सेंटेंस में एक से ज्यादा वर्ब हो तो क्या होगा इसमें?
तो मैक्सिमम चार वर्ब आपको एक साथ दिखाई पड़ सकते हैं। यदि किसी भी सेंटेंस में सिर्फ एक ही वर्ब हो तो इस वर्ब को हम लोग कहते हैं मेन वर्ब। क्या बोलेंगे दोस्तों? मेन वर्ब बोलेंगे। लेकिन यदि किसी भी सेंटेंस में एक से ज्यादा वर्ब हो तो जो पहला वाला वर्ब होगा, जो भी पहला वाला वर्ब होगा उसको बोलेंगे हम लोग हेल्पिंग वर्ब। क्या बोलेंगे? उसी को हम लोग बोलेंगे हेल्पिंग वर्ब। और जो लास्ट वाला होगा इसी को हम लोग कहते हैं मेन वर्ब। क्या बोलेंगे? तो इसी को बोलेंगे मेन वर्ब, यानी एम वी। बात समझ में आ गया? चलिए, तो आपको सिर्फ इतना ही समझना था। अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम आपको बताने का ये प्रयास करेंगे कि कैसे पहचाने कि कौन सा वर्ब का सेकंड फॉर्म है, कौन सा वर्ब का थर्ड फॉर्म है, कि क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कंफ्यूजन है हम लोगों को। अब आप में से कुछ बच्चों के माइंड में यदि वर्ब के सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म को लेके अभी कंफ्यूजन सामने याद नहीं आ रहे हो, माइंड में नहीं आ रहा हो, तो थोड़ी देर के बाद आ जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका हम एक एग्जाम्पल लिख देते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल लिखते हैं यहाँ पे, he, he put on, he put the TV, he put the TV on the table, on the, he put the TV on the table. अब आप यहाँ पे देखिए, ये पुट आपको दिखाई दिया। अब ये जो पुट है ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म भी होता है, सेकंड फॉर्म भी होता है, थर्ड फॉर्म भी होता है। तो वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हम आपको यहाँ पे फॉर्म्स ऑफ फॉर्म बता रहे थे। आइए थोड़ा सा और समझा दें आपको। देखिए, ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है इसका नंबर होता है प्लूरल। कैसा होता है? प्लूरल। और इसका यूज भी करते हैं हम लोग प्लूरल सब्जेक्ट के साथ। ये बात समझ में आ गया। और ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है, ये जो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है ये होता है सिंगुलर। कैसा होता है ये? सिंगुलर। और इसका यूज भी हम लोग करते हैं सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। किसके साथ? सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। ठीक है। तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लूरल के साथ आता है। जैसे वी लिखना हो, दे लिखना हो, यू लिखना हो, तो इनके साथ क्या यूज करते हैं? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं। लेकिन ही लिखना हो, सी लिखना हो, तो इसके साथ वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यूज करते हैं, राइट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये डाउट क्लियर हो गए। अब यहाँ पे हम लोग जी रहे थे कि जो वर्ब के सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म कैसे पहचानेंगे कि ये जो पुट है ये वर्ब का कौन सा फॉर्म है। तो अब जरा ध्यान दो, ही कैसा है? सिंगुलर। ही कैसा होता है भाई? तो सिंगुलर होता है। अब यदि ये सेंटेंस प्रेजेंट में होता तो यहाँ पे वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है, क्योंकि सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर। तो यहाँ पे पुट में ACS लगा होता, लेकिन पुट में ACS नहीं लगा है, मतलब ये वर्ब के फिफ्थ फॉर्म में नहीं है, राइट। तो अब आपके पास ऑप्शन बचते हैं कि जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म तीनों सेम होता है, मतलब पुट का तीनों फॉर्म सेम होता है, पुट पुट और पुट ये तीनों में सेम होता है। तो फर्स्ट फॉर्म तो यहाँ से कैंसिल हो गया।
इस सेंटेंस में जो पुट लिखा है ये फर्स्ट फॉर्म नहीं है, ये तो क्लियर हो गया। अब दो ही बातें हो सकती है कि या तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म होगा या तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म होगा। तो यही तो कंफ्यूजन होता है हम लोगों के, और इसी कंफ्यूजन को यहाँ पे हम लोग सीखने वाले कैसे समझेंगे या कैसे पहचानेंगे कि कभी ये वर्ब का सेकंड फॉर्म का काम करता है, कभी ये वर्ब के थर्ड फॉर्म का काम करता है। देखिए इनको पहचानना कितना आसान है, आइए इसको भी सीखते हैं हम लोग। जब भी कभी ऐसे किसी भी वर्ब में कंफ्यूजन हो जाए जिनका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, तो आपको क्या करना होगा, आपको इनके पहले चेक करना होगा क्या इनके पहले हेल्पिंग वर्ब है या नहीं, इनके पहले हेल्पिंग वर्ब है या नहीं, ये आपको चेक करना होगा। और यदि इनके पहले, अब दो कंडीशन बन सकते हैं, या तो हेल्पिंग वर्ब है या तो हेल्पिंग वर्ब नहीं है। तो यदि इनके पहले हेल्पिंग वर्ब है, यदि इनके पहले हेल्पिंग वर्ब है तो यही काम करेंगे, वर्ब के थर्ड फॉर्म का सेकंड फॉर्म का काम ये नहीं करेंगे। लेकिन यदि इनके पहले हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो ये थर्ड फॉर्म का काम नहीं करेंगे, अब यही काम करेंगे सेकंड फॉर्म का, राइट। अब आ जाइए यहाँ पे देखिए, ये देखो यहाँ पे पुट दिखाई दिया, he put the TV on the table. अब ये जो पुट है इसके पहले कोई हेल्पिंग वर्ब है क्या? नहीं है। इसके पहले हेल्पिंग वर्ब नहीं है, मतलब ये काम किसका कर रहा है? वर्ब के सेकंड फॉर्म का। तो ये काम किसका कर रहा था? वर्ब के सेकंड फॉर्म का। तो यहाँ तक में हम लोगों ने ये पहचानना सीखा कि कैसे पहचानेंगे कि कौन सा वर्ब हेल्पिंग वर्ब का काम करता है, कौन सा वर्ब मेन वर्ब का काम करता है, कैसे पहचानेंगे कि कौन सा वर्ब सेकंड फॉर्म में है, कौन सा वर्ब थर्ड फॉर्म में है, ठीक है। चलिए अब इनको सीखने के बाद हम लोग फिर से यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम आपको टेंस को आइडेंटिफाई करना सिखाते हैं, क्योंकि जब तक टेंस को आइडेंटिफाई करना हम लोग सीखेंगे नहीं तब तक हम लोग टेंस के ग्रामेटिकल क्वेश्चन को नहीं सॉल्व कर पाएंगे, या सॉल्व करेंगे तो कभी सही होगा कभी गलत होगा, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ हम लोग आंसर नहीं कर पाते हैं। तो आइए कॉन्फिडेंस को बूस्टअप करने के लिए सबसे पहले हम लोग वर्ब को पहचाने। देखिए इस सेंटेंस में एक ही वर्ब है, इस सेंटेंस में भी एक ही वर्ब है। वर्ब को पहचानने के बाद आपको क्या करना होता है, तो इसमें वर्ब के फॉर्म को लिखना होता है। किसको लिखना होगा? वर्ब के फॉर्म को। तो हैज क्या है? ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है। ये किल्ड क्या है? ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है। ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ऐसा होता है। अब आ जाइए यहाँ पे देखिए हम लोग, तो वर्ब का सेकंड फॉर्म है, वर्ब के सेकंड फॉर्म का टेंस क्या बताते हैं? पास्ट। वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का टेंस हम क्या बताते हैं? प्रेजेंट। तो ये तो क्लियर हो गया दोस्तों, ठीक है। अब यहां देखिए ये वर्ब का सेकंड फॉर्म था इसलिए पास्ट, और इस सेंटेंस में ये सिंगल वर्ब है। देखो वहां बताए थे अभी हम कि यदि वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो, वर्ब का सेकंड फॉर्म हो या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म हो, ये यदि किसी भी सेंटेंस में सिंगल वर्ब के रूप में तन्हा इकलौता वर्ब के रूप में प्रेजेंट हो तो इसको क्या बोलेंगे? इंडिफिनिट बोलेंगे। तो अब इसको ऊपर वाले को यहाँ पे क्या बोलेंगे? यहाँ पे इसी को हम लोग बोलेंगे इंडिफिनिट। अब यानी इसका पूरा टेंस क्या हो गया? इसका पूरा टेंस हो गया पास्ट इंडिफिनिट, राइट।
चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगले में देखिए, ये जो हैज है ये था वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, इसलिए इसका टेंस हो गया प्रेजेंट। और इस सेंटेंस में चूंकि ये सिंगल वर्ब है, अब सिंगल वर्ब के रूप में प्रेजेंट है, इसलिए इसका टेंस हम क्या बताएंगे, इसका टेंस हम कहेंगे इंडेफिनिट। क्या बताएंगे दोस्तों? इंडेफिनिट बताएंगे। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे सीखा कि ये हो गया पास्ट इंडेफिनिट, ये हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट, राइट। अब बात करते हैं कुछ कंटिन्यूअस की। अब आ जाइए, जैसे कंटिन्यूअस का कुछ एग्जांपल आप लेते हैं तो आप इस तरीके का एग्जांपल लेते हैं, she is walking in the field, she is walking in the field. आप इसी तरीके की बातें करेंगे। या एक और एग्जांपल ले ले, he was making, he was making a noise. ठीक है, अब आ जाइए, इन दोनों का टेंस कैसे आइडेंटिफाई करेंगे भाई? सेंटेंस में सबसे पहले क्या आइडेंटिफाई करना था? नंबर ऑफ वर्ब। तो देखो नंबर ऑफ वर्ब को हम लोगों ने आइडेंटिफाई कर लिया, दो दो वर्ब है दोनों सेंटेंसेस में। और इस पहले सेंटेंस में जो वर्ब है ये कौन सा फॉर्म है? ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। ये रा-, ये वॉकिंग कौन सा है? ये है वर्ब का fourth form, that is ING form. ये वॉज क्या है? ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। ये मेकिंग क्या है? ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म। बस काम खत्म, इतना ही तो पहचानना होता है। अब ये देखिए, ये चूंकि वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, इसलिए इसका टेंस हो गया प्रेजेंट। और ये यहाँ पे आईएनजी फॉर्म है, आईएनजी के फॉर्म को हम लोग क्या कहते हैं? कंटिन्यूअस कहते हैं। तो इसका टेंस हो गया कंटिन्यूअस। ठीक है, इन द सेम वो नीचे पहुंचते हैं। ये देखो, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, वर्ब का सेकंड फॉर्म, इसलिए इसका टेंस हम क्या बताएंगे? पास्ट बताएंगे। और ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म है, आईएनजी फॉर्म है, इसलिए इसका टेंस हम क्या बताएंगे? इसका टेंस हम कहेंगे कंटिन्यूअस। तो इसका टेंस हो गया पास्ट कंटिन्यूअस, इसका टेंस हो गया प्रेजेंट कंटिन्यूअस, राइट। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब इसके आगे हम लोग चलते हैं कुछ परफेक्ट के एग्जाम्पल की तरफ। परफेक्ट में आते हैं प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट, और फिर उसके बाद प्रेजेंट और पास्ट को पढ़ने के बाद हम लोग आगे चलेंगे फ्यूचर की तरफ। ठीक है, चलिए तो एक एग्जाम्पल लेते हैं इनका भी। She has done this work, she has done this work. दूसरा एक और एग्जाम्पल ले लें, she, she had written a book. ठीक है, अब आ जाइए, इसको कैसे पहचानेंगे आप? यहाँ पे जरा ध्यान से देखिएगा आप कर क्या रहे हैं। सबसे पहले किसको पहचानना है? वर्ब को। तो एक वर्ब और एक दो वर्ब, यहाँ पे दोनों में दो दो वर्ब है। ठीक है, अब आ जाइए यहाँ पे चेक करें हम लोग। ये देखो हैज कौन सा फॉर्म है? वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। डन कौन सा? वर्ब का थर्ड फॉर्म। हैड कौन सा? वर्ब का सेकंड फॉर्म। सेकंड फॉर्म क्यों? क्योंकि इसके पहले कोई दूसरा हेल्पिंग वर्ब नहीं है। अभी जो रिटर्न है ये कौन सा फॉर्म? वर्ब का थर्ड फॉर्म। आ जाइए चेक करें, हैज वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, इसलिए इसका टेंस कहेंगे प्रेजेंट। और ये देखिए हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े, किसके साथ? हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म कहीं भी दिखाई पड़े तो उसी का टेंस हम लोग क्या बताएंगे? इसी का टेंस हम लोग कहेंगे कि इसका टेंस है परफेक्ट। कौन सा टेंस है? परफेक्ट है दोस्तों। ओके, आगे आ जाइए, यहाँ पे देखें, ये देखो हैड, हैड क्या है भाई, तो हैड वर्ब का सेकंड फॉर्म, सेकंड फॉर्म इसलिए इसका टेंस हो गया पास्ट। और फिर से ये देखिए हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसलिए इसका टेंस क्या बताएंगे, परफेक्ट। तो इसका टेंस क्या हो गया, इसका टेंस हो गया पास्ट परफेक्ट। अब कुछ एग्जांपल लेते हैं हम लोग परफेक्ट कंटिन्यूअस का। तो अब आइए देखें हम लोग परफेक्ट कंटिन्यूअस का एग्जांपल लेते हैं। जैसे she has been waiting, she has been waiting, she has been waiting, she has been waiting for him for a long time, for a long time. इसी प्रकार से एक और एग्जांपल ले लेते हैं। He had been doing, doing this job, this job since 1952। ठीक है, अब आ जाइए दोनों में करना क्या है। किसी भी दिए हुए सेंटेंस के टेंस को आइडेंटिफाई करने के लिए हमने आपको पहले से बता रखा है क्या आइडेंटिफाई करना होता है, नंबर ऑफ वर्ब। सबसे पहले नंबर ऑफ वर्ब, इसके बाद फॉर्म्स ऑफ वर्ब। तो ये रहे तीन तीन वर्ब हैं दोनों सेंटेंसेस में। अब हम लोगों को बचपन से यहाँ पे रट्टा मरवा दिया गया था, रटवा दिया गया था, याद करवा दिया गया था कि रट लो बेटा, सिंस और फॉर दिखाई पड़ेगा टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ, तो वही सेंटेंस कहा जाएगा किसमें, वही सेंटेंस कहा जाएगा परफेक्ट कंटिन्यूअस में। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप यहाँ पे देखिएगा इस एग्जाम्पल में, इन दोनों एग्जाम्पल्स में आप देखेंगे कि हम बिना सिंस और फॉर का यूज किए हुए, सिंस और फॉर लिखा हो तो भी, नहीं लिखा हो तो भी हम आसानी से इनके टेंस को आइडेंटिफाई करेंगे। अब देखो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे भाई, आ जाइए। ये क्या है, ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म इसलिए टेंस इसका बताएंगे हम प्रेजेंट। और फिर देखिए ये हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म इसलिए इसका टेंस हम बता देंगे परफेक्ट। और ये है वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वर्ब का फोर्थ फॉर्म है इसलिए इसको हम कहेंगे कंटिन्यूअस। तो इसका टेंस हो गया प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। और नीचे वाले पहुंचिए, ये हेड क्या है, तो ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म, ये क्या है वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये क्या है वर्ब का फोर्थ फॉर्म। सेकंड फॉर्म है, सेकंड फॉर्म के कारण इसका टेंस हो गया पास्ट। और यहाँ पे देखिए हैव फैमिली प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म इसलिए इसका टेंस हम बताएंगे परफेक्ट, और वर्ब का फोर्थ फॉर्म इसलिए इसका टेंस हम बताएंगे कंटिन्यूअस। ओके दोस्तों, बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से हम लोग इसका टेंस निकालते हैं। अब यहां से आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग चलते हैं फ्यूचर की तरफ, क्योंकि प्रेजेंट के सारे आपने बता दिए सर, पास्ट के सारे आपने बता दिए सर, तो क्या फ्यूचर पे भी ये रूल काम करता है?
क्योंकि पहली बार जब भी कभी आप किसी भी नई चीज को सीखते हैं या देखते हैं तो हम सबों का बीइंग ह्यूमन, इंसान होने के नाते, इंसान होने के कारण हमारा आपका जो माइंड है वो इजीली उसको एक्सेप्ट नहीं करता। तो इसी कड़ी में हम आपको आगे लेकर चलते हैं अब फ्यूचर टेंस की तरफ। देखिए फ्यूचर को कैसे पहचानेंगे, ध्यान से समझना दोस्तों। यहाँ पे देखो ये जो शैल और विल होता है तो फ्यूचर का कोई भी टेंस हो सब में हम लोग शैल विल का यूज करते हैं, राइट। अब देखिए क्या होता है, किसी भी शैल या विल के साथ यदि कहीं भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दिखाई पड़े, शैल विल के साथ कहीं भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दिखाई पड़े तो इसी का टेंस हम बताते हैं कि सर इसका टेंस है फ्यूचर। कौन सा टेंस है इसका? फ्यूचर। कहीं भी, जैसे आप फिर से ध्यान दीजिए, ये देखिए शैल और विल के साथ कंटिन्यूअस में हम लोगों ने जो बचपन से रट्टा मारा है वो क्या था, बी ई बी, और इसके बाद ये था वर्ब का फोर्थ फॉर्म। ऐसा ही हम सबों ने पढ़ा था। परफेक्ट में क्या पढ़े थे भाई, तो परफेक्ट में हम सबों ने रट्टा मार के पढ़ा था कि शैल विल इसके साथ क्या यूज करते हैं, फिर इसके साथ क्या यूज करते हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म। और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में हम सबों ने पढ़ा था, क्या पढ़ा था भाई, तो यहाँ पे फिर हम लोग ने पढ़ा था शैल या विल इसके साथ यहाँ पे यूज करते हैं, फिर इसके साथ यहाँ पे यूज करते हैं बिन, फिर इसके साथ यहाँ पे यूज करते हैं वर्ब की आईएनजी फॉर्म। ठीक है, अब देख लीजिए ध्यान से इनका टेंस हम लोग कैसे निकालेंगे और जो कॉन्सेप्ट हमने आपको बताया क्या वो सही में वैलिड है या गलत है। अब आ जाइए देखें, तो ये देखो ये जो बी होता है ये क्या होता है, ये होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो फिर से देखो शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ गया, इसलिए इसका टेंस बता देंगे दोस्तों फ्यूचर। यहाँ भी देखो ये जो है होता है ये होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ गया, इसलिए इसका टेंस फिर से हो गया फ्यूचर। अब यहाँ देखो शैल विल के साथ ये जो है भाई ये फिर से वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसलिए फिर से इसका टेंस हो गया फ्यूचर। मतलब ये कि कहीं भी शैल या विल के साथ आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म देखने को मिले तो इसका टेंस हम बताएंगे, क्या बताएंगे, तो इसका टेंस हम बताएंगे कि इसका टेंस होता है फ्यूचर। अब इसके आगे हम कैसे पहचाने कि कब ये फ्यूचर इंडिफिनिट में है, कब ये फ्यूचर कंटिन्यूअस में है, कब ये फ्यूचर परफेक्ट में है और कब ये फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में। आइए इसको सीखते हैं। देखिए शैल विल के साथ कहीं भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दिखाई पड़े और उस सेंटेंस में सिर्फ इतना ही वर्ब प्रेजेंट हो, सिर्फ इतना ही प्रेजेंट हो, तो इसी को हम लोग कहेंगे इंडिफिनिट। क्या कहेंगे? जैसे इसके पहले थोड़ी देर पहले हम लोगों ने पढ़ा था किसी भी सेंटेंस में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो, वर्ब का सेकंड फॉर्म हो या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म हो, वो यदि किसी भी सेंटेंस में तन्हा हो, अकेला हो, सिंगल वर्ब के रूप में प्रेजेंट हो, तो उसी को हम लोग कहते थे indefinite. In the same way अब कहीं भी शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही दिखाई पड़े, सिर्फ इतना ही वर्ब उस सेंटेंस में प्रेजेंट हो, उस क्लॉज में, उस पार्ट में सिर्फ इतना ही प्रेजेंट हो, तो उसी को हम लोग कहेंगे इंडिफिनिट, राइट। चलिए अब यहाँ पे आ जाइए। देखो शैल विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसलिए ये फ्यूचर हो गया, और ये क्या बचा, वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वर्ब का फोर्थ फॉर्म, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, कंटिन्यूअस बोलेंगे। बात खत्म।
आगे बढ़ते हैं इसके। यहाँ देखिए सेलविल, सेलविल के साथ है, हैव क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सेलविल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसलिए इसका टेंस क्या हो गया, फ्यूचर हो गया, फ्यूचर हो गया। और फिर से यहाँ देखिए हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है, फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है, इसलिए इसका टेंस क्या बताएंगे, इसलिए इसका टेंस हम बताएंगे परफेक्ट, राइट। बातें समझ में आ गई। अगला देखिए सेलविल, सेलविल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसलिए फ्यूचर हो गया। और फिर से देखिए हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसलिए इसका टेंस क्या बताएंगे, इसलिए इसका टेंस बताएंगे हम परफेक्ट। और यहाँ पे देखिए ये क्या बचा, वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वर्ब का फोर्थ फॉर्म, इसका टेंस क्या बताते हैं, कंटिन्यूअस। तो इस लास्ट वाले का टेंस क्या हो गया, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। बात समझ में आ गई दोस्तों। चलिए अब यहाँ से आगे लेकर चलते हैं हम आपको टेंस के चैप्टर में। तो ये तो वो टेक्निक था जिसके माध्यम से आप दिए हुए किसी भी सेंटेंस के टेंस को आसानी से पहचान लेते हैं। अब आपको थोड़ी बहुत कंफ्यूजन होती है एक्टिव पैसिव में, तो आइए पैसिव का जो कंफ्यूजन है, जो डाउट है, उसको भी अभी 10 मिनट में हम लोग खत्म कर लेते हैं, क्योंकि इनको खत्म करने के बाद आगे आपको जो भी सेंटेंसेस दिखाई पड़ेंगे वो आपको कंफ्यूज नहीं कर पाएंगे, चाहे वो आपके किसी भी प्रीवियस ईयर पेपर के हो, किसी भी बुक्स के हो, नोवेल के हो, मैगजीन के हो या एडिटोरियल के ही क्यों न हो, सभी जगहों पे ये रूल अप्लाई होता हुआ दिखाई देगा। जैसे एक एग्जांपल हम लिखते हैं यहाँ पे, देखो सी वॉज किल्ड, ये हमने लिखा सी वॉज किल्ड लिख दिया हमने। अब देखो ध्यान से यहाँ पे एक वर्ब है और ये दूसरा वर्ब है, तो अब आप याद कीजिए हम लोगों ने बचपन से ये पढ़ा था कि वॉज वर्ब के साथ क्या आता है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है। क्या आती है, वॉज वर्ब के साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है। और यहाँ पे आपको वॉज वर्ब के साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म दिखाई नहीं दे रही है, बल्कि यहाँ पे आपको वॉज वर्ब के साथ दिखाई दे रहा है वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब वर्ब का सेकंड फॉर्म है या थर्ड फॉर्म है, ये हमने आपको पहले ही पहचानना सिखा चुका है। यदि आपका छूट गया हो तो वीडियो को प्लीज आगे से रिपीट करके देखिएगा। और फिर से एक बार यहाँ पे रिपीट कर दे, सेंटेंस में कितने वर्ब है, दो वर्ब है। तो यदि हमने क्या बताया, यदि किसी भी सेंटेंस में एक से अधिक वर्ब हो तो पहला जो वर्ब होगा वो हमारा हेल्पिंग वर्ब होगा, लास्ट वाला जो होगा वो हमारा मेन वर्ब होगा, राइट। आइए, तो ये पहला वाला क्या हो गया दोस्तों, हेल्पिंग वर्ब, लास्ट वाला क्या हो गया दोस्तों, मेन वर्ब हो गया, राइट। अब आ जाइए यहाँ पे सीखे। अब ये जो वॉज वर है ये हेल्पिंग वर्ब है और ये मेन वर्ब है। अब आप पैसिव को पहचानेंगे कैसे, तो पैसिव को पहचानने के लिए याद कीजिए थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया था बी फैमिली के साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े तो इसका टेंस क्या बताएंगे हम लोग, तो हम लोग इसी का टेंस बताएंगे, सॉरी तो इसका टेंस नहीं, इसका वॉइस हम लोग को बताना था कि इसका वॉइस क्या होगा, इसका वॉइस होगा पैसिव। अब इसको थोड़ा और डिटेल में जान ले। देखो कहीं भी इज एम आर के साथ, कहीं भी इज एम आर के साथ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े तो सेंटेंस पैसिव में है, या कहीं भी वॉज वर के साथ, वॉज वर के साथ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े तो ये पैसिव में है, या इस बी बिन और बिंग के साथ, बी बिन और बिंग के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े तो पैसिव में। ऐसा कॉन्सेप्ट होता है। यानी देख लो यहाँ पे ये तीन हो गए और ये तीन हो गए और ये दो।
कितने हो गए? तीन तीन छह और दो आठ। यानी कि इन आठ में से किसी के साथ कहीं भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े, इन आठ में से किसी के साथ कहीं भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई पड़े, तभी और केवल तभी वो सेंटेंस होगा पैसिव, अदरवाइज वो सेंटेंस पैसिव में नहीं है, अब वो सेंटेंस एक्टिव में, राइट। चलिए तो यहाँ पे देखिए ये दो वर्ब हो गए, ये हेल्पिंग वर्ब हो गया, ये मेन वर्ब हो गया। अब ये बात सही है कि किल्ड का सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, तो हमने आपको बताया था इसके पहले चेक करना है हेल्पिंग वर्ब यदि है तो ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, और यदि हेल्पिंग वर्ब नहीं है, यदि हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो ये थर्ड फॉर्म नहीं है, तो यही काम करता है सेकंड फॉर्म का। अब चूंकि यहाँ पे देखिए इसका सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, लेकिन इसके पहले यहाँ पे ये हेल्पिंग वर्ब है, चूंकि ये हेल्पिंग वर्ब है इसलिए ये काम कर रहा है यहाँ पे थर्ड फॉर्म का। तो अब इस सेंटेंस में देखिए वॉज वर के साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, वॉज वर के साथ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ दिखाई दे रहा है, मतलब इसका वॉइस क्या हो गया, इसका वॉइस हो गया पैसिव। क्या हो गया दोस्तों, पैसिव हो गया। तो यदि सेंटेंस कहीं भी आपको पैसिव में लिखा हुआ दिखाई पड़े तो इसका टेंस जानने के लिए आपको इसके मेन वर्ब को काटना होगा। किसको काटना होगा? मेन वर्ब को काटना होगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस मेन वर्ब को काट देंगे। किसको काट देंगे? मेन वर्ब को हम लोग काट देंगे। अब मेन वर्ब को काटने के बाद आपके पास क्या बचा, ये वॉज। वॉज क्या है दोस्तों, तो ये है हमारा वर्ब का सेकंड फॉर्म। कौन सा फॉर्म है? वर्ब का सेकंड फॉर्म है। अब ये जो वर्ब का सेकंड फॉर्म है, वर्ब के सेकंड फॉर्म का टेंस क्या बताते हैं हम लोग, इसका टेंस बताते हैं पास्ट। और चूंकि ये जो मेन वर्ब था, ये मेन वर्ब पहले ही हमने हटा रखा है, कैंसिल कर दिया, काट दिया, तो अब आपके पास वर्ब बचा कितना सेंटेंस में? अब आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक वर्ब बचा, एक वर्ब बचा, और वो कौन सा है? वर्ब का सेकंड फॉर्म है। सेकंड फॉर्म सिंगल वर्ब के रूप में बचा हुआ है, सिंगल वर्ब के रूप में बचा, इसलिए इसका टेंस क्या हो गया दोस्तों, इसका टेंस हो गया इंडेफिनिट। यानी कि यहां से हम लोगों ने ये सीखा, यहां से हम लोगों ने ये सीखा कि यदि कोई भी सेंटेंस दिया हुआ आपको दिखाई पड़े, यानी कोई भी सेंटेंस आपको कहीं भी दिखाई पड़े, तो सबसे पहले आप उसका एक्टिव और पैसिव चेक कर लीजिए। यदि सेंटेंस पैसिव में है तो आप उसका टेंस कैसे निकालेंगे ये आप सीख चुके हैं। और यदि वो सेंटेंस पैसिव में नहीं है तो सीधी बात है कि एक्टिव में है, और यदि वो एक्टिव में है तो उसका टेंस आप कैसे पहचानेंगे ये भी अब तक आप सीख चुके हैं। तो अब बारी है ग्रामर के कॉन्सेप्ट को पढ़ने की। टेंस चैप्टर में आपके बुक में आपको जो ग्रामर के कॉन्सेप्ट पढ़ने को मिलते हैं, आइए अब हम लोग इनकी चर्चा करते हैं। तो चलते हैं आगे, धीरे से आगे बढ़ते हैं। और अब आगे बढ़ते हुए यहाँ पे टेंस में सबसे पहले प्रेजेंट इंडिफिनिट। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट से बहुत सारे क्वेश्चन अपने एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अब आप इनके क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे?
आप किसी भी ग्रामर के बुक को फॉलो करेंगे तो उसमें लिखा हुआ मिलता है कि प्रेजेंट के हैबिट को बताने के लिए, यानी वर्तमान वर्तमान समय के आदत को बताने के लिए, नेचर को बताने के लिए, प्रकृति को बताने के लिए, स्वभाव को बताने के लिए हम लोग यूज करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। क्या यूज करते हैं दोस्तों? हम लोग यूज करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट। बात समझ में आ रही है? अब इनके अलावा और भी आपको बहुत सारे रूल्स वहां पे पढ़ने को मिलते हैं, जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज करते हैं यूनिवर्सल ट्रूथ को बताने के लिए, ठीक है। अब यूनिवर्सल ट्रूथ क्या होता है तो हम लोग को बचपन से समझाया गया, जो कभी बदलता नहीं है, जिसे आप भली भांति जानते हैं, ठीक है, जो थोड़ा सा और अलग तरीके से समझने की जरूरत है, लेकिन हम लोग उधर जाना नहीं चाहेंगे क्योंकि बहुत डेप्थ में अपने एग्जाम में क्वेश्चन आते नहीं है। चूंकि अपने पीएससी मेंस एग्जाम में जो english language के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, टेंस के उसमें जो क्वेश्चन दिखाई पड़ते हैं आपको, उसमें बहुत ज्यादा डेप्थ में जाके आपसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, इसलिए हम लोगों को भी बहुत ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। तो अब आपके एग्जाम में जो फिल इन द ब्लैंक्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं या जो एरर वाले क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आप उसको कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे पहचानेंगे कि किस सेंटेंस को किस टेंस में रखना है। तो जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है regularly, daily, everyday, often, seldom, frequently, generally, ठीक है, ओकेजनली, यूजुअली, रेयरली, बेयरली, ऐसे जितने भी वर्ड आपको दिखाई देते हैं, ये सभी के सभी शब्द क्या कर रहे हैं, वर्तमान के आदत को बताते हैं, यानी प्रेजेंट के हैबिट को बताते हैं। तो यदि किसी भी सेंटेंस में कोई भी ऐसा वर्ड लगा हुआ दिखाई पड़े जो प्रेजेंट के हैबिट को बताए, तो उस सेंटेंस को हम लोग रखेंगे किसमें, उसी सेंटेंस को हम लोग रखेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट में। और प्रेजेंट इंडेफिनिट का सीधा मतलब था जो हमने आपको बताया, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। हाँ, एक बात याद रखें कि यदि सेंटेंस नेगेटिव हो या इंटेरोगेटिव हो, यदि सेंटेंस नेगेटिव हो या इंटेरोगेटिव हो, कैसा हो, नेगेटिव हो या इंटेरोगेटिव हो, तो उस सेंटेंस में आपको डू डज देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? Do does. और डू डज के साथ क्या आता है? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। बात समझ में आया? और इसी प्रकार से यदि सेंटेंस पास्ट में हो, पास्ट एंड डिफरेंट में हो, तो पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म। कौन सा मत-, आ, कौन सा फॉर्म? वर्ब का सेकंड फॉर्म। लेकिन यदि सेंटेंस पास्ट एंड डिफरेंट में हो और सेंटेंस नेगेटिव हो, कैसा हो, सेंटेंस नेगेटिव हो या इंटरोगेटिव हो, तो वहां पे आपको देखने को मिलेगा डिड. डिड के साथ क्या देखने को मिलेगा? आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म देखने को मिलेगा। ऐसा होता है, राइट। चलिए अब यहां से आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो जैसा कि आप यहाँ पे एग्जांपल देखिए, ये आपका यूनिवर्सल ट्रूथ का एग्जांपल है, ठीक है। ये भी देखिए आपका यूनिवर्सल ट्रूथ का एग्जांपल है, ठीक है। अब एक इनमें से एग्जांपल होना चाहिए, जैसे एक example, I go to school, I go to school every day, I go to school, I go to school every day, I go to school every day, ठीक है। अब इस सेंटेंस में देखिए ये एवरी डे नाम का वर्ड लगा हुआ है, ये जो एवरी डे लगा हुआ है, ये एवरी डे क्या बता रहा है? ये एवरी डे वर्तमान के हैबिट को बताता है, ठीक है। तो चूंकि ये प्रेजेंट के हैबिट को बता रहा है, इसलिए ये जो सेंटेंस होगा ये किसमें लिखा जाएगा? ये लिखा जाएगा प्रेजेंट इंडिफिनिट में। इसलिए देखिए यहाँ पे ये हमारा मेन वर्ब है और ये जो हमारा मेन वर्ब है इसका फॉर्म कौन सा है? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का सीधा मतलब प्रेजेंट इंडिफिनिट। तो प्रेजेंट इंडिफिनिट में आपको सिर्फ इतना ही पढ़ने की जरूरत है, सिर्फ इतने ही से आपका प्रेजेंट इंडिफिनिट का क्वेश्चन बन जाता है, चाहे वो टेंस का क्वेश्चन हो चाहे वो वॉइस का क्वेश्चन हो। तो इससे ज्यादा कुछ भी हम लोगों को करने की कोई जरूरत है नहीं। अब यहां से आगे निकलते हैं, अगला टेंस हम लोगों को पढ़ना है प्रेजेंट कंटिन्यूअस। अब ये जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस है इसमें हम लोग किस प्रकार की बातों को एक्सप्रेस करते हैं? तो बचपन से हम सबों ने पढ़ा है कि यदि बोलने के समय, यदि किसी काम को करने के समय, यानी कि बोलने के समय यदि कोई काम चल रहा था, जैसे अभी हम आपको बोल रहे हैं, जब आप हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो इस समय में यदि कोई काम चल रहा है तो इसी बात को बताने के लिए हम लोग यूज करते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस। क्या यूज करते हैं दोस्तों? तो इसी को बताने के लिए हम लोग यूज करते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस, राइट। आ जाइए चेक करें। अब यहाँ पे देखिए यदि किसी सेंटेंस में स्टिल लगाओ, स्टिल मतलब अभी भी, ठीक है, अभी भी, प्रेजेंटली वर्तमान समय में, at present, now, this time, ये जितने भी वर्ड आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं इनमें से कोई भी वर्ड किसी भी सेंटेंस में लिखा हुआ आपको दिखाई दे तो वो सेंटेंस कहाँ रखा जाएगा? उस सेंटेंस को हम लोग रखेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। कहाँ रखेंगे दोस्तों? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रखेंगे। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस का सीधा मतलब है, क्या मतलब है? इज एम आर के साथ वर्ब का आईएनजी फॉर्म। प्रेजेंट का मतलब क्या? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होगा या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होगा। कंटिन्यूअस का मतलब क्या? वर्ब का फोर्थ फॉर्म होगा, राइट। आ जाइए यहाँ पे देखिए ही हैज फोर ब्रदर्स, तो ये तो हो गया प्रेजेंट इंडेफिनिट में। यहाँ पे देखिए हिज अपीयरेंस प्लीजेस हिम, ये भी कहाँ चला गया? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। क्यों चला गया? क्योंकि ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, ये भी वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है। तो ये दोनों का टेंस प्रेजेंट कंटिन्यूअस में नहीं है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में, जैसा कि इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा। अब एक एग्जांपल ले ले, this time, this time I am writing, I am writing about, about tense. इस समय हम टेंस के बारे में लिख रहे हैं। यहाँ पे देखिए आपको ये वर्ड दिखाई दिया दिस टाइम, क्या दिखाई दिया? दिस टाइम दिखाई दिया। अब चूंकि ये जो दिस टाइम है, दिस टाइम का मतलब क्या? बोलने के समय, मतलब ये इस बात का क्लू देता है, इंडिकेट देता है कि बोलने के समय में ये काम चल रहा है। तो बोलने के समय में यदि कोई काम चल रहा है तो इसी को रखेंगे हम लोग प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में ये क्या है? ये हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ये क्या है? वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसलिए इसका टेंस हो गया प्रेजेंट, और ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म, इसलिए इसका टेंस हो गया कंटिन्यूअस, राइट। काफी आसान।
अब इसके आगे निकलते हैं हम लोग। अब अगली बात करें हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट की। और देखिए हम आपको जितनी भी बातें बता रहे हैं, जैसे बता रहे हैं, हम आपको जितनी भी बातें बता रहे हैं, जैसे बता रहे हैं, इसको एज it is who बहु ऐसे ही यूज करना है। यदि आप ऐसे ही यूज करेंगे तो इन टेक्निक को हु बहु एज इट इज यूज करके आप अपने प्रीवियस ईयर में पूछे गए सारे के सारे पेपर्स को देखेंगे कि एकदम आसान तरीके से बन जाएंगे। ठीक है, यदि उसमें कोई ग्रामर की गलती हो तो वो भी आपसे करेक्शन हो जाता है। फिल इन द ब्लैंक्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आपसे देखते के साथ बन जाते हैं। हाँ, फिल इन द ब्लैंक्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं टेंस चैप्टर से, उसमें ये नहीं लिखा होता कि इसमें आपको टेंस का यूज करना होता है। उसके इंस्ट्रक्शन में लिखा होता है fill in the blanks by using appropriate forms of the verb. क्या लिखा होता है? Appropriate forms of the verb. और हमने आपको पहले से बता रखा है अप्रोप्रिएट फॉर्म क्या होता है भाई, तो फॉर्म क्या होता है, फॉर्म को ही तो हम लोग पढ़ते हैं या वर्ब के फॉर्म्स को ही तो हम लोग पढ़ते हैं टेंस चैप्टर में। बात समझ में आ गई? यानी कि यहां से आपको ये समझ जाना है कि वो जो क्वेश्चन पूछा गया फिल इन द ब्लैंक्स में, वो क्वेश्चन किसका है, वही क्वेश्चन है आपके टेंस चैप्टर का, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम लोग किसकी, तो अब बात करेंगे हम लोग यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट की बात करेंगे। देखिए यदि किसी भी सेंटेंस में आपको कुछ ज्यादा करने की जरूरत है ही नहीं, यदि किसी भी सेंटेंस में आपको रिसेंटली मिले, already, so far, yet, till now, ये सब यदि किसी भी सेंटेंस में आपको लगा हुआ दिखाई पड़े, यानी कि किसी भी सेंटेंस में इनमें से कोई भी शब्द आपको दिखाई पड़े, तो उस सेंटेंस को हम लोग रखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट में। किसमें रखते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट में रखते हैं। अब आपको जो कंफ्यूजन होगा वो एक ही जगह कंफ्यूजन हो सकता है। कैसे कंफ्यूजन होता है भाई? तो आपका जो कंफ्यूजन का सेक्शन है वो है येट। अब येट से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं फिल इन द ब्लैंक्स में या एरर वाले पार्ट में, दोनों जगहों पे अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और येट से जितने भी टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकने की संभावना है, जिस किसी भी टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, संभावित हों, उन सबों को आइए हम लोग यहाँ पे सीखें। देखिए मान लो कि ये कोई सेंटेंस है, ये सेंटेंस यदि प्रेजेंट परफेक्ट में लिखा हुआ हो, किसमें लिखा हुआ हो? प्रेजेंट परफेक्ट में लिखा हुआ हो, ठीक है, और नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट में हो। ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, सेंटेंस किसमें होना चाहिए? नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट में लिखा हुआ होना चाहिए। तो या यदि किसी भी सेंटेंस के एंडिंग प्लेस पे येट का यूज किया गया हो, दो तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर से आइए इनको फिर से समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, यदि कोई भी सेंटेंस नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट का हो, प्रेजेंट परफेक्ट में हो, सेंटेंस नेगेटिव हो, तो ऐसे सेंटेंस में आप यहाँ पे ध्यान देना येट का प्रयोग सेंटेंस के मिडिल में दिखाई देगा, सेंटेंस के मिडिल में लिखा हुआ दिखाई देगा। ये एरर वाले सेक्शन में पूछा जाएगा। यदि ये मिडिल वाले सेक्शन में दिखाई पड़े तो इस येट को यहां से रिमूव करेंगे, हटाएंगे और इसी येट को यहां पे लाके हम लोग लगाएंगे। ये बात समझ में आ गई, पहला तरीका। दूसरा तरीका जो एरर में और फिल इन द ब्लैंक्स में, इन दोनों सेक्शंस में आपके काम आएगा। वो क्या कहता है, यदि किसी सेंटेंस के एंडिंग प्लेस पे आप देखना, यदि किसी भी सेंटेंस के एंडिंग प्लेस पे येट लगा हुआ हो, आखिरी में येट लगा हुआ हो, तो इस सेंटेंस को आपको लिखना होगा नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट में। किसमें लिखना होगा? इसको लिखना होगा negative, P R E for present और पी ई आर एफ का मतलब परफेक्ट। ठीक है, अब आपके एग्जाम में ये नीचे वाला जो सेंटेंस गिवन होता है ये किस तरीके से गिवन होता है? ये सेंटेंस यदि किसी सेंटेंस के लास्ट में आपको येट दिखाई पड़े तो आप यहाँ पे देखना या तो डिड का यूज किया हुआ रहेगा, या वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज किया हुआ रहेगा, या फिर यहाँ पे आपको हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया हुआ दिखाई पड़ता है। इस तरीके से चीजें आपको दिखाई पड़ती है। ठीक है, बात समझ में आया? तो आपको इनको किसमें चेंज करना होगा, इनको क्रॉस करेंगे, ये सारे गलत हो जाएंगे। इन सभी को किसमें चेंज करके लिखना होगा, इसमें कन्वर्ट करके लिखना होगा। ऐसा हम लोग करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आइए इसका एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग। देखिए इसका एक एग्जांपल ही, इसका एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग। He did not, he did not read this book yet. अब ध्यान से देखिए, इस सेंटेंस के एंडिंग प्लेस पे आपको क्या देखने को मिल रहा है? सेंटेंस के एंडिंग प्लेस पे आपको देखने को मिला येट, और जैसे ही सेंटेंस के एंडिंग प्लेस पे येट देखने को मिला, मतलब सीधा समझ जाना था कि ये सेंटेंस कहाँ जा रहा है, नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट में जा रहा है। और इस सेंटेंस में देखो डिड नॉट रेड का यूज किया गया, यानी कि did plus not plus verb के फर्स्ट फॉर्म का यूज किया गया, तो हमें क्या यूज करना होगा, हैज नॉट रेड का यूज करना होगा। अब बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से इनकी कहानियां चलती हैं। अब यहां से आगे बढ़ते हैं हम लोग और अगले कॉन्सेप्ट की तरफ आते हैं। देखिए अगला हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है, वो है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस से। अब देखिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में या किसी भी कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिर्फ और सिर्फ एक ही डिफरेंस होता है। क्या डिफरेंस होता है? तो किसी भी कंटिन्यूअस में टाइम इंडिकेटिंग वर्ड गिवन नहीं होता, और किसी भी परफेक्ट कंटिन्यूअस किसी भी परफेक्ट कंटिन्यूअस में आपको टाइम गिवन होता है, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड आपको दिखाई पड़ता है। जैसे मैं आपको english पढ़ा रहा हूं, I am teaching you English. Sentence कहाँ है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। लेकिन इसी सेंटेंस में जैसे ही हम कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड ऐड कर देंगे, यही सेंटेंस चला जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। जैसे मैं आधे घंटे से आपको english पढ़ा रहा हूं, तो इसके पहले हमने क्या बताया था? मैं आपको english पढ़ा रहा हूं, वो था प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। अब जैसे ही आधे घंटे से, यानी आधे घंटे वाला कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड आ गया, अब यही सेंटेंस कहाँ चला जाएगा? परफेक्ट कंटिन्यूअस में। अब परफेक्ट कंटिन्यूअस में आपको सिंस और फॉर को लेकर के काफी कंफ्यूजन रहते हैं। तो अब आपको आज तक के क्लास में सिंस और फॉर में जो कंफ्यूजन रहा करते हैं, इन सभी कंफ्यूजन्स को हम लोग हमेशा हमेशा के लिए दूर कर लें। देखिए सिंस के बारे में हम लोग को बचपन से पढ़ने को मिला कि इसका यूज करते हैं हम लोग पॉइंट ऑफ टाइम के साथ, फॉर का यूज करते हैं हम लोग पीरियड ऑफ टाइम के साथ। यही सब हम लोगों ने पढ़ा है, पढ़े ना। अब ध्यान से देखिए और इसको सीखिए क्या करना होगा इसमें। देखिए कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो, कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो, क्या हो, कोई भी time indicating word, T W यानी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो, कोई भी समय सूचक शब्द हो, वो यदि प्रॉपर नाउन हो, कौन सा नाउन हो? प्रॉपर नाउन हो, प्रॉपर नाउन हो। प्रॉपर नाउन का मतलब समझते हैं, ऐसा कोई भी वो नाम हो जो सर्टेन हो, डिफरेंट हो, स्पेसिफिक हो, सर्टेन हो, डिफरेंट हो, स्पेसिफिक हो। जैसे ये देखिए हम लोग लिखते हैं डे, डे मतलब कौन सा डे हम लोगों को पता नहीं है, लेकिन जैसे ही हम लिख देते हैं मंडे, अच्छा ये हो गया प्रॉपर नाउन। तो ये क्या हो गया, यही हो गया अपना प्रॉपर नाउन। तो इसके साथ क्या लगाते हैं? सिंस। और ये क्या रह गया, ये रह गया हमारा कॉमन नाउन। कौन सा नाउन रह गया ये, ये रह गया हमारा कॉमन नाउन। कॉमन नाउन होगा तो इसी के साथ क्या लगाएंगे, फॉर लगाएंगे। बात समझ में आया? तो सिंस का यूज करते हैं ऐसे किसी भी समय सूचक शब्दों के साथ, ऐसे किसी भी समय सूचक शब्द के साथ हम लोग सिंस का यूज करेंगे जो प्रॉपर नाउन का काम करेगा। और जो प्रॉपर नाउन का काम नहीं करेगा वो सिर्फ एक ही प्रकार का काम करेगा, कॉमन नाउन का। कॉमन नाउन का काम करेगा तो उसी के साथ लगाएंगे हम लोग फॉर। क्या लगाएंगे? फॉर लगाएंगे। किसके साथ? ऐसे किसी भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ जो कॉमन नाउन का काम करता हो। किसका काम करता हो? कॉमन नाउन का काम करता हो। बात समझ में आया? जैसे, जैसे she has been waiting, she has been waiting for, for him for a long टाइम। लंबे समय से कोई फीमेल है जो किसी मेल का इंतजार कर रही है, तो ये कौन सा लंबा समय पता चला क्या? नहीं। लेकिन यदि इस लॉन्ग टाइम के जगह पे हम लिख देते 1952, उन्नीस सौ बावन, 1952, तो फिर क्या हो जाता? वो हो जाता प्रॉपर नाउन, प्रॉपर होता, फिर उसके साथ लगाते सिंस, राइट। आगे बढ़ते हैं इसके बाद। अब इसके बाद हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं पास्ट इंडेफिनिट। क्या पढ़ेंगे? Past indefinite. तो यहाँ तक था हम लोग का प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस यहाँ पे हम लोग का ओवर हो गया। अब यहाँ पे शुरू करेंगे हम लोग पास्ट इंडेफिनिट। देखो, यदि किसी भी सेंटेंस में इनमें से कोई भी शब्द लगा हो, कौन कौन सा शब्द लगा हो भाई? तो यदि किसी भी सेंटेंस में लास्ट, पास्ट, अगो, येस्टरडे एटसेट्रा कोई भी भूतकाल सूचक शब्द किसी भी सेंटेंस में लगा हुआ आपको दिखाई पड़े, क्या दिखाई पड़े? यदि किसी भी सेंटेंस में कोई भी भूतकाल सूचक शब्द जैसे येस्टरडे, अगो, ठीक है, 1952 वगैरह वगैरह ऐसा लगा हुआ दिखाई पड़े, तो उसी सेंटेंस को हम लोग रखेंगे कहाँ? पास्ट इंडेफिनिट में। या पास्ट के किसी भी ऐसी आदत को बताने के लिए भी हम लोग पास्ट इंडेफिनिट का यूज करते हैं जो पहले तो था, जो आदत पहले था किंतु अब नहीं है, जो आदत पहले था किंतु अब नहीं है, ठीक है। या पास्ट के किसी भी घटना को सामान्य रूप से अभिव्यक्त करने बताने के लिए भी हम लोग यूज करते हैं पास्ट इंडेफिनिट का, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए, आई वॉच्ड सोलह शोले मूवी, ठीक है, ये सोलह मूवी लिखा हुआ है जो गलत है, इस तरीके से होता है। शोले मूवी येस्टरडे, यहाँ पे देखो ये सेंटेंस में क्या लगा हुआ है? येस्टरडे। यहाँ पे इस सेंटेंस में क्या लगा? येस्टरडे। येस्टरडे लगा है, इसलिए ये क्या है? ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। ये वॉच्ड क्या है? वर्ब का सेकंड फॉर्म। वर्ब का सेकंड फॉर्म मतलब पास्ट इंडेफिनिट। बात समझ में आ गया? काफी आसान है। इनसे बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, बार-बार पूछे जाते हैं। अब यहाँ से आगे चलते हैं। अब अगला जो पढ़ना चाहिए था वो पढ़ना चाहिए था हम लोगों को पास्ट कंटिन्यूअस, लेकिन पास्ट कंटिन्यूअस से कोई क्वेश्चन अपने एग्जाम में दिखाई पड़ते नहीं है। और यदि पास्ट कंटिन्यूअस से क्वेश्चन रहते हैं तो सिंपली लिखा होता है कि इसमें पास्ट कंटिन्यूअस का यूज आपको करना है। तो पास्ट कंटिन्यूअस का सीधा मतलब है वॉज वर, वॉज वर के साथ क्या लगाएँगे? वर्ब का आईएनजी फॉर्म। अच्छा, वॉज वर का क्यों लगाएँगे भाई? वॉज या वर का यूज क्यों करते हैं? क्योंकि ये होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म, और कंटिन्यूअस का मतलब है वर्ब की आईएनजी फॉर्म, इसलिए इन दोनों का यूज एक साथ किया जाता है। नेक्स्ट, अब अगला हम लोग समझ रहे थे पास्ट परफेक्ट। अब देखो पास्ट परफेक्ट में क्या होता है।
देखिए अब इसमें क्या होता है कि ये दो पास के सेंटेंस आपको एक साथ दिखाई पड़ेंगे, ये दो सेंटेंस आपको इस तरीके से दिखाई पड़ेंगे और दोनों किसकी बात करेंगे, पास्ट का। भाई देखो सेंटेंस क्या होता है, सेंटेंस वही होता है जिसमें ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है, उसका कंप्लीट मीनिंग हो या इनकम्प्लीट मीनिंग हो, बट सामान्य तौर पे हम लोगों ने बुक में जो डेफिनेशन पढ़ा है वो ये पढ़े, group of words having complete meaning, शब्दों का ऐसा समूह जिसका पूर्ण अर्थ निकले उसको कहते हैं हम लोग वाक्य। ठीक है, मान लीजिए वही सही है, थोड़ी देर के लिए मान लीजिए, और अपने एग्जाम में केवल उतना ही मान लेने से काम चल जाता है, इसलिए ज्यादा कुछ पढ़ने की जरूरत भी यहाँ पे नहीं। चलिए, तो दो पास का सेंटेंस है, अब सेंटेंस है तो दोनों में कम से कम एक एक वर्ब तो होगा। ठीक है, अब इनको कई तरीके से पूछा जाता है, भाई कैसे कैसे पूछा जाता है आइए ये भी सीखें। कई बार देखेंगे कि इन दोनों सेंटेंसेस को कनेक्ट करने के लिए, जोड़ने के लिए बीच में यहाँ पे आफ्टर का यूज कर लिया जाता है। ठीक है, या इन दोनों के बिगिनिंग में, स्टार्टिंग में यहीं पे आफ्टर का यूज कर लिया जाता है या बिफोर का यूज कर लिया जाता है। मतलब या तो बिफोर दोनों सेंटेंसेस के बीच में देखने को मिलेगा, या बिफोर इस तरीके से स्टार्टिंग में देखने को मिलेगा, या तो फिर या तो फिर ये जो आफ्टर है ये दोनों के बीच में देखने को मिलेगा, या तो फिर ये जो आफ्टर है ये दोनों के स्टार्टिंग में यहीं पे आपके देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इन चार फॉर्मेट में, हालाँकि इनका पांचवा फॉर्मेट भी है, ये ले लो पांचवा फॉर्मेट। यदि इन चारों रूल को आप भूल भी जाएँ तो आप सिर्फ इस कॉन्सेप्ट को याद रखें, आपके क्वेश्चन बनेंगे। कैसे, देखो ध्यान से भाई। अब सेंटेंस कितना है, तो सेंटेंस दो है, दो सेंटेंस है, दोनों में एक एक वर्ब होगा, बिल्कुल होगा। अब दो सेंटेंस है, दोनों पास्ट का है, दोनों में कम से कम एक एक वर्ब होगा। अब एक एक वर्ब है, आपको सिर्फ ये चेक करना होगा कि इन दोनों में से कॉम्पैरेटिवली कौन सा काम पहले कंप्लीट हो चुका था। तो जो भी काम कॉम्पैरेटिवली पहले कंप्लीट हो चुका था उसको बताने के लिए हम लोग यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट, चाहे उसे आपको लेफ्ट में लिखना हो या, या राइट में लिखना हो, उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज करेंगे पास्ट परफेक्ट। और जो काम कॉम्पैरेटिवली बाद में हुआ था उसको एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज करेंगे पास्ट इंडेफिनिट। फिर से एक बार रिपीट कर दें, दोनों में से जो भी काम कॉम्पैरेटिवली पहले कंप्लीट हुआ था उसको एक्सप्रेस करने के लिए यूज करेंगे पास्ट परफेक्ट, और जो कॉम्पैरेटिवली बाद में हुआ था, लेटर ऑन हुआ था, उसको एक्सप्रेस करने के लिए यूज करेंगे पास्ट इंडेफिनिट यानी वर्ब का सेकंड फॉर्म, राइट। यही रूल यहाँ भी अप्लाई होता है। अब कुछ इनका दर्शन कर लिया जाए तो ज्यादा बेहतर होता है आपके लिए। यहाँ पे हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहाँ पे यूज करते हैं वर्ब का सेकंड फॉर्म, यहाँ पे हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहाँ पे यूज करते हैं वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, अब बातों को आगे देखें। बिफोर के साथ ये रिवर्स हो जाता है, यानी बिफोर के साथ यहाँ पे बिफोर के पहले ये जो आएगा ये रहेगा हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, और यहाँ रहेगा वर्ब के सेकंड फॉर्म में, ये रहेगा वर्ब का सेकंड फॉर्म, ये रहेगा हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक, इन सबों का क्लू एक ही है। अब आ जाइए यहाँ पे, जैसे आप इस सेंटेंस को देखिए, आई रियलाइज्ड, मैंने महसूस किया, I had left my keys at the office. अब ये बताओ, जब हमें याद आया, पता चला, महसूस हुआ कि मेरा जो चाबी है वो कहाँ छूट गया है, ऑफिस में छूट गया। तो ये बताओ, चाबी पहले छूट गया था कि पहले आपने महसूस कर लिया था? तो आपका आंसर आता है कि नहीं सर, चाबी पहले छूट गया था। देखो ये काम भी पास्ट में हुआ, ये काम भी पास्ट में हुआ। और यहाँ पे देखिए इस वाले पार्ट में इनको थोड़ा सा मिटा देते हैं, फिर से आपको समझाने का अच्छे तरीके से प्रयास करें। अब यहाँ पे देखिए इस वाले पार्ट में आपको देखने को क्या मिल रहा है, तो एक वर्ब ये, दूसरा वर्ब ये है, दो काम हुआ। अब इन दोनों काम में से कौन सा काम पहले हुआ था, तो ये वाला काम हमारा पहले हुआ था, इसलिए इसको हम लेफ्ट में लिखें, राइट में लिखें, आफ्टर बिफोर का यूज करके लिखें या विदाउट आफ्टर बिफोर का यूज किए हम लिखें, हम चाहे इसको जैसे भी लिखें, लेकिन इसको रखना होगा पास्ट परफेक्ट में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद टेंस में एक और छोटा सा सेगमेंट है जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अब इससे जो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं वो कैसे देखने को मिलता है भाई, जरा ध्यान से देखिएगा। इसका क्वेश्चन बड़ा सिंपल है, इसका भी देखो, ये दो फ्यूचर के सेंटेंस होंगे, दो सेंटेंस एक साथ लिखे गए होंगे और दोनों ही फ्यूचर की बात कर रहे होंगे। दोनों ही किसकी बात कर रहे होंगे, फ्यूचर की बात कर रहे होंगे। तो ऐसे सिचुएशन में दोनों ही सेंटेंसेस में शैल विल का यूज होना चाहिए था, क्योंकि फ्यूचर के सभी टेंसेस में हम लोग शैल विल का यूज करते हैं, ऐसा हम सबों ने बचपन से पढ़ा हुआ है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं होता है प्यारे बच्चों, इसको समझने का प्रयास कीजिए। होता क्या है कि यहाँ पे ये जो भी वर्ड आपको दिखाई दे रहा है, when, till, until, in case, if, supposing, suppose, as soon as, etcetera, ठीक है, तो इनमें से कोई भी शब्द आपको कहीं भी किसी भी सेंटेंस में लगे हुए दिखाई पड़े और इनके तुरंत बाद जो भी पहला सेंटेंस आएगा उसमें हम लोग शैल विल का यूज नहीं करेंगे, बल्कि वहां पे यूज करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का। बस जैसे एक एग्जांपल मान लो, एक छोटा सा एग्जांपल हम लेते हैं इफ का, ठीक है, सबसे छोटा सा वर्ड है इसलिए इसको यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो या तो इस इफ का यूज दोनों सेंटेंसेस के मिडिल में होगा, या तो इस इफ का यूज दोनों सेंटेंसेस के स्टार्टिंग में होगा, इन्हीं दोनों में से किसी भी एक प्लेस पे इसका यूज किया जाएगा। अब जरा ध्यान से देखिए, जहां कहीं भी ये इफ लिखा हुआ है, इस इफ के तुरंत बाद जो भी पहला सेंटेंस लिखा जाएगा, यानी कि ये वाला पार्ट या ये वाला पार्ट, इसमें हम लोग शैल विल का यूज नहीं करेंगे। इसमें हम लोग किसका यूज करेंगे, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का। यहाँ किसका यूज होगा? सिर्फ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। इस वाले पार्ट में आप शैल विल का यूज करें या ना करें हमें कोई मतलब नहीं होता। हालांकि सामान्य तौर पे इनमें शैल विल का प्रयोग देखने को मिलता है, बट कभी-कभी शैल विल का प्रयोग नहीं भी किया जाता है। दोनों चीजें सही है, ठीक है। अब आ जाइए चेक करें हम लोग। जैसे इसका एक एग्जांपल ले लें, she, she will leave the world, she will leave the world, she will leave the world if, if, if she will get you, if she will get you, ठीक है, if she will get you. अब इस सेंटेंस में आप जरा गौर फरमाइए, आप जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है? यहाँ पे देखने को मिल रहा है इफ, और यहाँ पे इस इफ के पहले ये देखो शैल विल के साथ क्या दिखाई दे रहा है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे देखो शैल विल के बाद फिर ये इफ वाले सेंटेंस के बाद, इफ के तुरंत बाद जो पहला सेंटेंस आता है उसमें देखिए फिर से यहाँ पे क्या लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, शैल विल। तो ये गलत हो गया, यहाँ पे शैल विल का यूज हम लोग नहीं करेंगे। अब चूंकि ये जो हमारा सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर, इसलिए इस वर्ब में हमें क्या करना होगा, यहाँ पे एस लगाना होगा। तो यहाँ पे हमें गेट में क्या करना होगा, एस लगाना होगा। तो गेट का क्या होगा, गेट्स हो गया, राइट, ओके। चलिए, तो इसी के साथ हम लोग का टेंस यहीं पे ओवर होता है। तो टेंस को यहाँ पे हम लोग समाप्त करते हैं। फिर इसके बाद हम लोग अगले क्लास में मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, काफी चीजों को हम लोग सीखेंगे। इसके बाद टेंस के बाद वॉइस को सीखना हम लोगों के लिए काफी इजी होगा। तो आज के इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। इसके बाद हम फिर आपसे मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, और उस वीडियो में हम लोग कई चीजों को सीखेंगे। मुख्य रूप से उसमें सबसे पहले हम लोग सीखेंगे वॉइस को, उसके बाद हम आपको लेकर चलना चाहेंगे सब्जेक्ट ऑफ एग्रीमेंट, कंजक्शन वगैरह वगैरह की तरफ, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो सेशन को, इस क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, कंक्लूड करते हैं। आप सब आए, आपने हमें ध्यान से देखा, ध्यान से सुना, इसके लिए आप सभी का अपने हृदय के कोने-कोने से बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से आप अपने आप को एनरिच करते रहिए, अपना इंप्रूवमेंट करते रहिए, अपने आप को Mains में सेलेक्ट करवाने के लिए खुद को अपडेट करते रहिए, इंप्रूव करते रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।